मैं है मांगी कोटेचा तमण नियूस में आपके लिए लाई हूने खबरें खबरों के सुर्वात करने से पहले एक नसराज की सुर्खियों पर दादरा नगर हवेली में एक सरकारी कुए में से एक व्यक्ति की लाश मिलते मची अफरात अफरे बलसाच चिल्ल समहरता को थोड़िया चाती पर अबत्र टिपनी करने वाले की खिलब कारी वाही की मांग करने का सौपा गया ग्यापन दम्मान के चांपा बार से लेकर सी फेस्टर की रोड का जोड़े करन करने की प्रक्रिया हुई शुरू पार्डी सेर में सब्ची विक्रेता की लारियों से ट्राफिक चम की समस्य हुई उत्पन अब समाचार विस्तर में दादरा नगर हवेली के डोकमर्डी गाउंस्तीत प्रबो फल्या में एक सरकारी कुए में एक व्यक्ति किलाश तेरते दिखाए देते लोगों में मची हल चल दादरा नगर हवेली के डोक मरडी गाउस्तीत प्रभू फल्या में एक सरकारी कुवा है जिसमें आज संबुजा किलास तेरती हुए लोगों को दिखाए दी लोगों ने तुरंट पिपरिया पुलिस पीएसाई लासी कुमर्सी को चानकारी दी थी जानकारी मिलते ही पीएसाई अपनी पुलिस दल के साथ डोक मरडी के प्रभू फल्या में आप पहुचे और देखा की एक प्यक्ती किलास कुवे में तेर रही है जिसका नाम स्थानी को ने संबुजा बताया था पुलिस ने तमकल जवानों की मदद से लास को बहार निकाला जिसके बाद लास को पोस्ट मॉटम के लिए सिल्वासा किसरी वीनोबा भावे सिविल अस्पताल में बेजा गया पुलिस की प्रात्मिक चांच में यह सामने आया कि रूतक संबुजा की सुरभाई नदीम भाई की चाली में रहता था और किसी कंपनी में काम करता था संबुचा किला स्कूवे में कैसे गीडी या उसने आत्मा हत्या की है या कोई संबुचा को मार कर फेक गया है उस दिसा में पुलिस ने चार्च शुरू की है पारडी और उद्वाडा से बाल मस्दूरी और पिच्शा वृत्ती में दित 16 बच्चों को बाइल ड्राइव मुहिम के तहर चुड़वाया गया चिल्ला में बाल सुरुक्षा अंतरगत जुवेनल जेस्टिस एक्ट 2015 के तहर चिल्ला बाल सुरुक्षा एकम और चाइड लैंड एकजार इठान भी कारियरत है तब आज रोज पारडी और उद्वाडा के विस्तार में बच्चे पिक्षा वृत्ती और बाल मस्दूरी करते सामने आए तब वलसर सेटी के बाद अब चिल्ला कलेक्टर आरार रावल के दिशा निर्देश और सहकार से चिल्ला में पाल मस्दूरी और बाल पिक्षुक नाबूदी के लिए निरंतर ट्राइव का आयोचन किया है और उद्वाड़ा दमनी चापा और मार्केट विगेरे विस्तार में से कुल 16 बच्चे जिसमें 15 कुमार और एक कन्या जिसमें 13 बाल मस्दूरी और तीन बाल पिक्षवरुती के लिए छोड़ने में आये है जिसको पुनहस्थापन के लिए आज रोज जिल्ला पाल कलियान समीती वलसार के सामने पेश करने में आया है जिसे पच्चों का समाज में अच्छे तरीके से पुनहस्थापन हो सके आज रोज तारिक बावीस नौ बेह जर्वीस ना दिवसे वलसार ना पारडी औने उद्वाडानी मारकेटेरिया जे छे तो एमा आपड़े बाल बिक्षुक औने बाल मजुरी उपर ड्रायू करवामा आवी हती जेमा आपड़े सोड बालको रेस्क्यू करवामा आवेला आपड़े सतत छेला दस दिवस्ती कलेक्टर साहिबना मांग दशन हेटा ड्रायू आयोजन करी दिया छे एमा वे वलसार चीटी बाद आपड़े आज रोज पारडी औने उद्वाडा खटे ड्रायू करी छे अने आपड़े सोड जेटला बाड़ों को मडिया गया जे एमा दिवसे बाड़ों को ओछा थावा जो एड्रायू पचे एनी जगे बाड़ों को वोधी रिया छे तो आपड़े में काम एछे के लोको मा जागरूती आवे कि आपड़े बाड़ मजूने बाड़ बिख्शुक न थी राखवाना एज कार्यात्राम आपड़े आगड़ अने बाड़ मजूरों माटे नी आजनी DCPU अलेके सुरक्षा एकम अने चाइल लाइन टीमें उदवाड़ा खाते अने पारड़ी खाते एक ड्रायव लिधी एनी अंदर तेर बाड़ मजूरों अने त्रोंड बिख्शुको मड़ी आविया छे मित्रों जे रिते कलेक्टर स DSP सहेब ना मार्गदर्शन अने साथ सहकार थी अत्यारे बाड़कोना भविश्य अने बाड़कोना कारजी अने रक्षन माटे नू जे अभियान चाली रही उचे वलसार जिल्ला मां एमां आपड़े उत्तर उत्तर जोता जता छे के जे रिते बाड़को मडी आवे छे जे बाड मजूरोंने तमे ना राक्षो बाड़कोने तमे योग्यरीते सहकार आपो एमने मदत करो अने स्वावलंबी बनवाना संसकार आपवा जरूरी छे परन्तु बाड़ वहिमा एमने भणीने आगर वद्वानू सरकार स्रीनी पन चीनता चे अने आपड़ा तमाम सामाज आगे वानों नी पना चीनता हो भी जोई है तो आज रोज जे रीते सोड बाड़कों मड़ी आविया छे ए आज अमारी CWC कमिटी मां हजर करवा मां आविया छे अमे लोकों अमारी आ प्रोसीजर मां माबापने समझावी ने फरी पाचा एक संदेश हापवा मांगे छी है के बाड़कों ने तमें अटकावो आँ ड्राइव आखा जिल्ला मां रोजे रोज चालवानी छे ए भुलिया वगर बाड़कों ने कामे जता अत्वा बाड़कों पासे भिख्षा लेवानू बंद करावो एवी अमारी सवनी एक लागनी सभर विननती छे समस्त आदिवासी समाज की धोडिया चाती पर असामाची तत्वद्वारा असिस्ट टिपनी करने वाले की खिराफ आज रोज विल्सार्चिला कलेक्टर को सापा गया क्या पर फेस्बुक पर वाइरल एक पोस्ट वीडियो में देखा गया था कि सिंगनपोर दभोली चार रस्ता सुरच शेहर में एक सीयर्पी जवान ने एक टेंपो चालक को पकड़ कर किसी कारण से मारा मारी की थी और एक जागरुत नागित ने इसे शेयर किया था समस्त आदिवासी समाज के दोडिया जाती के विरुत दिनांग 292020 को फेस्बुक के माध्यम से सोशल मीडिया पर वाइरल इस वीडियो पर वावनगर का एक व्यक्ति जिसका नाम हरपल सिंग राजपुत है उसने जतिन शा नामक व्यक्ति पर दोडिया के मा और बेहनों पर अशिश टिपनी की थी और दोडिया जाती के लिए अशिश शब्दों का उलेक किया था और समस्त आदिवासी समाज को देश तो ही कहकर वर्ग विग्र किया था ऐसे व्यक्ति के खिलाफ कारेवाही होनी चाहिए और दोडिया जाती और उनके मा और बेहनों पर अशिश टि पील के साथ आवेदन पत्रा सौपा गया था। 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 अवेदन पत्रा सौपा गया था। पील के साथ आवेदन पत्रा सौपा गया था। अवेदन पत्रा सौपा गया था। पील के साथ आवेदन पत्रा सौपा गया था। पील के साथ आवेदन पत्रा सौपा गया था। वलसर जिला पुलिस अधिक्षप डॉक्टर राश्दिप सिंग जाला के आदेश पर पुलिस मतक में खलबली मच गई है। वापी टाउन में सोमबार को PSI AD म्यात्रा ने प्रोहिबिशन केस में चार आरोपी के बजाए एक ही आरोपी के खिलफ कारे वाही कर अन्यों तीन आरोपी को शोड़ दिया था। इस अंतरकट DSP डॉक्टर राश्दिप सिंग जाला ने पुलिस मतक में लगे CCTV के आदार पर चार्ज की थी और तुरंधी म्यात्रा को सस्पेंट कर दिया था। तब बात मंगलवार को पुलिस इंस्पेक्टर SJ बारिया की बदली भी कर दी गई थी। चिल्ला पुलिस अधिक्षक ने टाउन पुलिस SJ बारिया को वलसर लाई बी में ट्रांसफर कर उनके स्थान पर जो पहले टाउन पुलिस मतक में थे और फिलहाल धरमपूर CPI और लाई बी में काम करते आरडी मकवाणों को नियुक्त करने का आदेश किया था। उलिखनिया बात तो ये है कि सस्पेंट PSI AS म्यातरक को रिटायर होने में केवल 10 महीने ही बाकी रह गए थे जो पहले ही आरोपी के सामने कारेवाही नहीं करने के प्रक्रण में फर्स चुके हैं जबके पुलिस इंस्पेक्टर SJ बारिया के रिटायर होने में 6 महीने ही बाक संकी तयारी संग प्रदेश दमण में जापाबार से लेकर सीफेस रोड बढ़ा किया जाएगा जिसके लिए प्रशाशन ने कामगीरी शुरू कर दी है रोड के सेंटर से साड़े साथ मीटर तक मार्किंग की गई है खारिवार से बस्टें तक के रोड बढ़े कर दिये कर दिया है दुकानों और घरों पर लाल मार्किंग भी कर दी गई है सापाबार मुक्य रोड से पुलिस टेशन चेटी गार्डन सीफेस और मुनसिपल मार्किट जाने का मार्क है चिल्ला प्रशाशन दोरा नगरपाली का चिनाओ के बाद ये बड़े रोड करने की कामगीर जमिन की भरपई भी की जाएगी दमन्यूस में वक्रेट छोटे से ब्रेक गाम झाला मुन समीक्राछ जाए ब्रेक प्रूल मार्क हम बड़े сाम प्रूर्ट साथ प्रूल प्रूल प्रूंग प्रूंग झाल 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 प्रेक के बाद एक पर फिर से स्वागत है आपका पार्डी चार रस्ता से मरी मातक के मंदिर तक गेर कानूनी तरीके से सब्जी की लारी की वज़े से बड़ी ट्राफिक की समस्या ट्राफिक में 10-15 मिनित गुज़रने से वहाँ चलक हुए परिशान पार्डी शेहर में कोरणा महमारी में लॉक्टाउन के खुलने के बाद से ही पार्डी चार रस्ता से मरी मातक के मंदिर तक गेर कानूनी तरीके से लगाई गई सब्जी की लारी की वज़े से ट्राफिक की समस्या बढ़ती ही जा रही है ट्राफिक की वज़े से यहां से आने जाने वाले फोर विलर चालकों को दस से पंदरा मिनिट तक ट्राफिक का सामना करना पड़ता है तब पारडी के नव नियुक्त अध्यक्ष हसुभाई राठर और उपाध्यक्ष संगीता बेंट पटे इस समस्या को कैसे हल करेंगे ऐसे अनेक सवाल उड़ रहे हैं लारियों को तालाब के पास सबसी बेशने के लिए जगा दी गई थी फिर भी सबसी बेशने वाले नियमों का पालन नहीं करते और अभी नए सबसी बेशने वाले पारडी चार रस्ता से मरी माता के मंदी तक सबसी फ्रूट और अन्य लारी जगा जगा पर रखकर ट्राफ और साथ ही कोरोना के सरकारी नियम विशेश का सोशल डिस्टंसिंग और मास्क पहनने का पालन कर वाइं जो वहन चालक भी बिना मास्क के वहां चलाते हैं उनके पास से डंड वसूली करें और गेर कानुनी लारी लगाने की वज़त से यहां जो ट्राफिक होती है उनके सामने बिकारे वही करें फिलहल वलसाड में वलसाड स्पी द्वारा ही इन सबी के सामने लालाक करन रे इस अतिक्रमण को दूर किया गया था इसी तरह पारड़ी में भी यदि यह अतिक्रमण दूर हो जाए तो वहन चालकों की भी परिशानी दूर हो जाएगी वापी नुत्तर नगर नगर पालिका के शित्र के विस्तार में वाड नमर तीन में आए इस विस्तार के चुने गए प्रतिनीदी और पालिका अध्यक्ष की निश्क्रियता को लेकर जाहिर सडकों पर गैर कानोनी पार्किंग कर ट्राफिक के बादित होने की वज़े से यहाँ गाड़ी खरीदने बेचने का व्यपार पिछले कई वक्त से चल रहा है और इतना ही नए गुलजार ट्रावेल के पास गैर कानोनी रिक्षा स्टेंड रातो रात खड़ा कर दिया था साथ ही जाहेर सडकों पर आवारा पशू की परिशानी भी बड़ी है तब इस चाफिक की समस्या को लेकर स्थानिकों की परिशानी भी बड़ी है बार बार तंत्रों को शिकायत करने के बावजुद परिशानी का हल नहीं निकला तब पाली का अध्यक्ष और पुलिस अधि किया गया रहे कर रक्तदान शिवीर का कार्यक्रम आयोचित किया था जो कि इस कार्यक्रम में 9 बोटल यूनिट रक्त 71 करने में आया था कार्यक्रम के दौरान वलसा रक्तदान केंडर के कर्मचारियों ने सेवा दी थी कि आम बे भागला पाडवा मा ते रोको तेयार खे कि पाड़की पाड़की मा जितार रिया कि कोंग्रेस भाजब करवा लाएगा अमें आ खाली समाच सेवा माटे आ कार्यक्रम राख्वा मा आवेला होतो पन एना थकी अमने ता परमीशन नम वहेड़ी अने इना काराणे अमने आ घणा एवा अपुट जग्या एटके जग्या पन अमने पूरती न पड़ी एवा जग्या ग्राम पंच्या थड़ी मा रा तरुबेवच्टो परेट करो एग्हा उप्योगिशे यहा प्यड़ी मदे जग्या जिराक सणज़्क जो पाठ्टै आ फ्यांप जग्या में ब्लाघ तकलिवत पड़ी न अमने खुबर तकलिवक्पड पड़ी के इसे मासने फड़ी ना थी पड़ी लौन से द्पड़ी वहाद मारे अंदा थे कि हमें पोगा मादी करें तो अमार ग्रूप से सम्वेट लाइख पहल करी छे कि हमें पहल करीछे क्प्राराद धणपूर आदेवासी गरिया मारे ये लाड नी शोतेज पढ़े अंदा माटे इनोको धपका आगा ध्यूद पर जाओ पजितिव बुप संग प्रदेश 3D भाचपा महिला मोर्चा अध्यक्षा सिंपल तंडेल की नित्रूत्वा में महिला मोर्चा की तीम ने खानविल चिले की मुलाकात लिग। महिला मोर्चा अध्यक्षा सिंपल तंडेल ने इसके बाद खानविल चिले की रुदाना पंचायत पर चिले की महिलाओ के साथ पैठक कर उनकी समस्या ओ कोशाना महिलाओ की समस्या सुनने के बाद महिला मोर्चा की अध्यक्षा ने उनकी समस्या दूर करने हे तू आश्वास इस बैठक में 100 से ज्यादा मैला ये उपस्तित रही थी। तथा फनवसी कल्यान आश्रम एक लवी चात्रावास के पचास रड़कों को फूट पैकेट वितरन किया। समस्या है ज्यादा लोगों की है लाइट की है और एक चीज जो है वो सोचा ले तो वो जो समस्या मुझे दिखाई आने वाले दिनों में हमारी पहले यही रहेगी कि सोचालाइज जल से जल उनको उपलत करा है जो कहां पर पाइलट यह क्या है उसका पूरान रिच्शन करेंगे और दूसरी पार हम लोग जब भी आएंगे यह थांदर में हम लोग चाहंगbased के साथ हम लोग आएंगे और इस इस्तार में हम जितने लोगों के सभवशे सुने के और निरीच्शिन करेंगे और आज मुझे कारेगा हूं कांधि मइला जूना चाहते कि सिन्वा सारा से महेश्वरी महिला मंदर ने भी आज बासपा का दामन भामा है और खानल से भी है और नरल हमने वहां पे भी ट्विटरन की हुई है और वहां पे हम से काफी मिला है परमुक को में दन्यवाद दूँगी कि वो हमारे साथ टीम वर्क कर रही है और करेंगे और महीला मोर्चा का यह पेहला इत्यास इन्हों ने रचा है जापे डेड्सो की संख्या में महीला ép equilibrium हुई है और सभी ने बीज़ईपी का दामन धामा है और morning में महिस्वरी समाज में êtes अहीज़ईपी का दामन धामा और रांदा में भी jaadam ने जो वित्रन किया है वहाँ पे 100 लड़किया का अनातासम है और 50 बच्छों का अनातासम है तो मैं मेडम को बहुत बहुत दन्यवाद देती हूँ कि मेडम अमरे साथ ऐसे ही चलते रहे तो हम भी इनके साथ इनके सहयोग से आगे जाते रहेंगे और मेन मोटो हमारे है कि BJP जो हमारे है और संगटन हमारा मजबूत मीले पस यह हम चाते हैं कि सारी महिला एक साथ एक जूतों पर हम कारिया करें खबर रुकी समाप्ती करने से पहले एक मिसराज की सुर्खियों पर दादरानगर हवेली में एक सरकारी कुए में से एक विक्ति की लाश मिलते मची अफरात अफरे बलसा चिल्लसा महरता को थोड़िया चाती पर अबत्र टिपनी करने वाले की खिलाफ कारी वाही की मांग करने का सौपा गया ग्यापन दम्मन के चांपा बार्सेले कर सी फेस्टर की रोड का जोड़े करन करने की प्रक्रिया हुई शुरू पाड़ी सहर में सबची विक्रिता की लाड़ियों से ट्राफिक चम की समस्य हुई उद्पन तो ये थे अब टेक की दमन्यूस गलफीर मिलेंगे नए समाचारों के सब तक हिमां की कोटेचा को इजाज़त दीजिए धन्यवाद झाल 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 झाल